नमस्कार साथियों, मैं Krishna Rashtrawadi. मैं बात कर रहा हूँ मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में ओबीसी आरक्षण का जो केस लड़ रहे लड़ रहे हैं, जो अधिवक्ता हैं हमारे साथ साहू जी, इनका एक खबर को लेके पूरे मध्य प्रदेश में हलचल है। आपने जो ओबीसी आरक्षण में जो केस दर्ज किया है, जो अपील की है, उसमें आप जो सवर्ण जज है उसको क्यों नहीं चाहते?
आ, मेरा नाम है एडवोकेट उदय कुमार साहू। सवर्ण जज की बात नहीं है, सवाल है कि ये जो रिजर्वेशन की लड़ाई है, 27 परसेंट आरक्षण की लड़ाई है, इसको कुछ सवर्ण विद्यार्थियों ने चैलेंज किया है हाई कोर्ट में। उन विद्यार्थियों का कहना है कि ये 27 परसेंट आरक्षण गलत है क्योंकि 50 प्रतिशत की ऊपरी सीमा को पार कर रहा है। 50 प्रतिशत की ऊपरी सीमा हमारे संविधान में कहीं व्यवस्था नहीं दी गई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट्स ऐसे हैं जिसमें 50 प्रतिशत की ऊपर एक सीलिंग लगा दी गई है और वो भी गैर कानूनी तरीके से लगा दी गई है। तो मैं ये कहता हूँ, नेचुरल जस्टिस कानून का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है और ये आज से नहीं है, ये अंग्रेज़ों के ज़माने से है, लंबे समय से है। इसको इंग्लिश में नेचुरल जस्टिस कहते हैं और हिंदी में प्राकृतिक न्याय कहते हैं। तो नेचुरल जस्टिस के उल्लंघन में जितने भी जजमेंट आते हैं उसका प्रभाव शुरू से ही शून्य होता है। तो सवाल है नेचुरल जस्टिस होता क्या है? नेचुरल जस्टिस के वैसे कई पार्ट होते हैं, लेकिन एक पार्ट है कि दूसरे पक्षों की सुनो। अगर दूसरे पक्षों की हमने नहीं सुनी है और कोई फैसला दे दी है तो वह फैसला का प्रभाव शून्य होता है। दूसरा है कि उसमें जो जज हैं वो जज उनका अपना कोई व्यक्तिगत हित न निहित ना हो या उनके समुदाय का हित निहित नहीं हो। इस केस में जो ओबीसी के रिजर्वेशन का मामला है, इस केस से हित या अहित दोनों जुड़ा हुआ है। या तो ओबीसी का हित होगा या तो फॉरवर्ड क्लास का हित होगा, यानी सवर्ण क्लास का हित होगा। तो इसमें ओबीसी का हित निहित है और सवर्ण का हित निहित है, इसलिए सवर्ण और ओबीसी दो वर्ग के लोग इसमें जज नहीं हो सकते। ये नेचुरल जस्टिस का सिद्धांत कहता है। इसलिए मेरा कहना है कि यहाँ जितनी भी और आज तक जितने भी इसमें आए हैं, ऑर्डर हुए हैं, वो सभी ऑर्डर में कुछ अपवाद को छोड़ दिया जाए तो इसमें सभी ऑर्डर में जो जजेस थे वो सवर्ण थे, फॉरवर्ड क्लास के थे, इसीलिए इसका प्रभाव शून्य होना चाहिए। ये जो अभी अभी सुप्रीम कोर्ट में ईडब्ल्यूएस का जो रिजर्वेशन का फैसला आया है, ईडब्ल्यूएस के रिजर्वेशन के उस फैसले में भी पाँच के पाँचों जज सवर्ण जाति के थे, फॉरवर्ड क्लास के थे। जब पाँचों के पाँच फॉरवर्ड जाति के थे, फॉरवर्ड क्लास के थे, तो उसका प्रभाव शून्य होना चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ, और फैसला आ गया, मैंने वो नौ क्वेश्चन ऑफ लॉ हमने दिया था बना करके सुप्रीम कोर्ट में वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को, लेकिन हमारे उस एक भी क्वेश्चन ऑफ लॉ पर विचार नहीं किया गया। और मैंने उस क्वेश्चन ऑफ लॉ में मैंने बताया था कि क्या इस न्यायालय, इस बेंच को इस केस की सुनवाई का अधिकार है, क्योंकि सभी के सभी जज एक फॉरवर्ड क्लास से हैं और ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन भी फॉरवर्ड क्लास से संबंधित है, इसलिए फैसला पक्षपातपूर्ण फैसला आया है। यह कहने में मुझे कोई डर और भय नहीं है।
ओबीसी आरक्षण की आप कोर्ट के अंदर लड़ाई लड़ रहे हैं, एक लड़ाई जो बाहर भी लड़ी जा रही है, पूरे मध्य प्रदेश की ज़मीन पर लड़ी जा रही है, चाहे उत्तर प्रदेश की ज़मीन पर। तो आप मध्य प्रदेश में ऐसा किन लोगों को देख रहे हैं या कौन सा ऐसे संगठन है जो ओबीसी आरक्षण या ओबीसी लड़ाई को बहुत बेहतर ढंग से लड़ रहे हैं?
आज ओबीसी महासभा का मैं नाम लेना चाहूँगा कि ओबीसी महासभा मध्य प्रदेश में ओबीसी के लिए जितनी बुलंदगी के साथ, जितनी बुलंदगी के साथ ये आवाज़ उठा रही है, निर्भीकतापूर्वक उठा रही है आवाज़, ये काबिल तारीफ़ है। हमारे महेंद्र सिंह लोधी जी हैं ओबीसी महासभा के राष्ट्रीय कोर कमेटी के, धर्मेंद्र कुशवाहा जी हैं, और भी लोग हैं, इनके अलावा इनकी पूरी टीम है। ये सब लोग जो है सो ये मैं समझता हूँ कि मध्य प्रदेश के इतिहास में शायद ऐसा पहली बार हो रहा है। हालांकि इससे पहले भी हुए थे कुछ लोग, हमारे ललित गौड़ जी भी पहले हुए थे, हमारे अभी विजय भी हैं, ओबीसी विजय कुमार भी हैं, और बहुत सारे लोग हैं, लेकिन आजकल ललित गौड़ जी थोड़ा ठंडे पड़ गए हैं। लेकिन ये सभी के सभी लोग अच्छे काम कर रहे हैं, ये काबिल तारीफ़ है। और मैं समझता हूँ कि आज पूरे देश में भीम आर्मी भी अच्छा काम कर रही है, बामसेफ भी अच्छा काम कर रही है, लेकिन बामसेफ एक ऐसा आ, काम कर रही है कि वो कैडर बना रही है। आज जो पूरे देश में ओबीसी एससी एसटी के लोग बोल रहे हैं, वो बामसेफ के कैडर ट्रेनिंग से निकले हुए शब्द को सभी लोग उपयोग कर रहे हैं। इसलिए हम, हमें सबकी तारीफ़ करनी पड़ेगी। सभी लोगों के संयुक्त प्रयास से आज हमारा ओबीसी महासभा या हमारे जो भी संगठन हैं, करने को कुछ और भी संगठन है लेकिन वो उतना अभी नहीं है, लेकिन ओबीसी महासभा का जो रोल है, उस रोल को, उस रोल का ही ये आज रिजल्ट है कि आज हम सब लोग यहाँ हैं और कोर्ट में हम लोग इसको देख रहे हैं।
एक आखिरी सवाल, मध्य प्रदेश में इस बार किस तरफ जो जनता है वो किस तरफ रुख करेगी?
आ, मेरे ख्याल से जो भी ये आधार बना है, इसमें भाजपा और कांग्रेस दोनों को छोड़ करके जनता तीसरा विकल्प चाह रही है, और तीसरा विकल्प जो है वो हम लोग बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तीसरा विकल्प, क्योंकि भाजपा और कांग्रेस दोनों ने ही ओबीसी का एक्सप्लॉयटेशन किया है, शोषण किया है।
जी धन्यवाद।